हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी टॉप एट फूड जो स्किन, हेयर, ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। टिप नंबर वन, डिटॉक्स, जिसके लिए हमें चाहिए गाजर, आंवला और पेठा। इजीली अभी मार्केट में अवेलेबल है, विंटर का टाइम है, बहुत सारा सब्जी इजीली मिल जाता है। तीनों को मैंने कट कर लिया है, एक कप पानी भी ऐड कर लिया है। स्मूथ सा पेस्ट बना के अब छन्ने से मैं जूस निकालूंगी। आपके पास अगर जूसर है तो बहुत अच्छी बात है, इजीली बन जाएगा। निकल गया मेरा जूसर फ्रेश सा। और ये डिटॉक्स जो जूस है अपने आप डाइट पे ऐड करो, उसके बाद ही आपका स्किन बात करेगी कि कितना अच्छा रिजल्ट है। क्योंकि जैसे घर हम लोग रोज़ साफ़ करते हैं, वैसे ही हमारे बॉडी को साफ़ करना ज़रूरी है। घर साफ़ करोगे तो घर खूबसूरत दिखता है, वैसे बॉडी को भी साफ़ करोगे तो स्किन भी खूबसूरत दिखेगा। एक नॉर्मल सा बात है, पर हम लोग हमेशा डाइट पे उतना ध्यान नहीं रखते। हमेशा कोशिश कीजिए डाइट को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए, अपने बॉडी को क्लीन रखने के लिए डिटॉक्स वाटर भी आप पी सकते हो, डिटॉक्स जूस भी पी सकते हो, ताकि रोज़मर्रा के ज़िंदगी में आप जो भी खा रहे हो आपका बॉडी क्लीन करे, डीपली क्लीन हो, ताकि स्किन क्लीन दिखे एंड ग्लोइंग दिखे। तो हेल्दी लाइफ के लिए और हेल्दी स्किन के लिए डिटॉक्स वाटर या फिर जूस को अपने डाइट पे ज़रूर इंक्लूड करें। टिप नंबर टू, रॉ टर्मरिक अगर सुबह रोज़ आप थोड़ा सा भी अपने डाइट पे इसको ऐड करते हो तो आपका स्किन को एक ऐसा आयुर्वेदिक आप मेडिसिन दे रहे हो जो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। थोड़ा सा टर्मरिक रोज़ खाली पेट में अगर खाते हो आपका एक्ने नहीं होगा, अंदर से हील करेगा, आपका लीवर को क्लीन करता है। आपको अगर इन्फेक्शन भी है ना, जैसे फूड पॉइजन हो जाता है, इन्फेक्शन होता है, उसको भी बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। रॉ टर्मरिक को थोड़ा सा कच्चा ही चबाने में कभी-कभी प्रॉब्लम होता है, तो थोड़ा सा गुड़ के साथ भी खा सकते हो आप, या फिर आपको उसमें भी प्रॉब्लम है तो थोड़ा हनी के साथ भी आप उसको अच्छे से चबा सकते हो। और एक चीज़ होता है कि रॉ टर्मरिक आप जब भी खाते हो ना, तो आप जब चबा के उसको जब अंदर लेते हो तो उसमें भी आप जब पानी पीते हो तो आप कुछ ना करके आधा लीटर भी आप पानी पी लोगे तो आपकी स्किन के लिए, ओवरऑल बॉडी के लिए रॉ टर्मरिक बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। तो इसको अपने डाइट पे ज़रूर इंक्लूड करो, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। टिप नंबर थ्री, अजवाइन के पत्ते हर घर में होना चाहिए। अगर आपके घर पे नहीं हो तो जाओ नर्सरी में जाके एक अजवाइन के पत्ते अपने घर पे लेके आओ, क्योंकि ये अजवाइन के पत्ते आपके लाइफ चेंजिंग करेगा। अजवाइन के पत्ते दो रोज़ अगर आप खाते हो तो पीसीओडी का अगर प्रॉब्लम है तो वो सॉल्व होती है, पिगमेंटेशन अगर प्रॉब्लम है तो सॉल्व करती है, एक्ने, गैस, फट का बहुत सारे लोगों को क्या है ना, फट हो जाता है, मतलब गैस होता है तो उसके वजह से फटिंग का बहुत प्रॉब्लम होता है। आपका स्टमक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, गैस होता है, आपको ओ, आपको बहुत ज़्यादा ओवरलोड लगता है, ऐसा लगता है पेट ऑलवेज भारी भारी लगता है आपको। आपका अल्सर का अगर प्रॉब्लम है तो वो भी सॉल्व होता है अजवाइन के पत्ते। मैं कोशिश करती हूँ मैं ब्रेकफास्ट में इसके साथ ले लूँ, आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों को ना ऐसे रॉ खा नहीं सकते, तो ब्रेकफास्ट में आप इजीली जो भी खाते हो उसके साथ ले सकते हो, पर ट्रस्ट मी इसका कोई ये नहीं है। अजवाइन के पत्ते सिर्फ अजवाइन के जैसा ही इसका टेस्ट होता है, आप इसको नॉर्मल भी खा सकते हो। सो इसको ज़रूर ज़रूर अपने डाइट पे इंक्लूड करो, उसके बाद लाइफ चेंजिंग है। जो चीज़ आप लोगों को पता नहीं होता है, मैं कोशिश करती हूँ बेस्ट से बेस्ट चीज़ आप लोगों तक मैं पहुँचाऊँ ताकि आपकी स्किन हेल्दी रहे। Tip number four, dry fruit का बेनिफिट तो बहुत ज़्यादा है, ओवरऑल बॉडी के लिए तो बहुत अच्छा है, साथ ही साथ कि आपका स्किन के लिए, हेयर के लिए, आपका हेल्दी हार्ट के लिए, ब्रेन के लिए, आइज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। डॉक्टर भी रेकमेंड करता है कि ड्राई फ्रूट अपने डाइट पे इंक्लूड करो। कोई भी ड्राई फ्रूट हो अपने डाइट पे इंक्लूड करो। जो लोग स्कूल और कॉलेज में पढ़ते हैं, वॉलनट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, नहीं खरीद सकते क्योंकि पॉकेट में नहीं उतना ज़्यादा मिलता नहीं है, तो आप लोग किशमिश खाओ। अगर कुछ भी ना हो घर पे, कोई भी ड्राई फ्रूट नहीं है, कोई बात नहीं है, किशमिश चार से छः किशमिश को आप पानी में भिगो दो रात में, वही पानी के साथ सुबह खाली पेट में पी लो। उसके बाद स्किन देखो, हेयर देखो, ओवरऑल बॉडी देखो, आप इतना अच्छे से डिटॉक्स भी करता है और बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। सो ड्राई फ्रूट को अपने डाइट पे आप इंक्लूड करो। उसके साथ साथ आप ये नोटिस करोगे आपका हेयर का जो फॉलिंग है बहुत ज़्यादा हद तक हो रहा है तो वो भी कंट्रोल में आ जाता है। अंदर से जो Dryness फील होता है स्किन में, अंदर से वो हील होता है, स्किन को नरिश करता है, मॉइस्चराइजर मिलता है। ड्राई फ्रूट खाने से स्किन का जो टेक्सचर है ना बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। एक दो दिन में नहीं होता है, अपना डाइट पे इंक्लूड करो, धीरे धीरे आपको हर एक चीज़ का इम्प्रूवमेंट दिखता है। सो ड्राई फ्रूट डाइट पे आज के बाद कभी मिस मत करना। टिप नंबर फाइव, तुलसी का पेड़ तो सबके घर में होता है, लोग इसको पूजा भी करते हैं, इसको इतना ज़्यादा मानते हैं और आयुर्वेदिक में तुलसी का इतना ज़्यादा बेनिफिट है, जितना बोला जाए उतना ही कम है। तुलसी का पत्ता आप खाने से इम्यूनिटी सिस्टम बूस्ट होता है, स्ट्रेस रिलीव होता है, ब्लड प्रेशर आपका नॉर्मल कंट्रोल में रहता है, आपका टीथ में दर्द हो उसमें हेल्प करता है, आपका डायबिटीज़ है, शुगर है उसमें भी मैनेज होता है, कोल्ड फीवर हेडेक्स में भी आपको हेल्प करता है, कैंसर और हार्ट में भी आपको रिलीफ देता है, आपको एक स्ट्रेसफुल लाइफ देता है, अच्छा नींद आता है, एक्ने और स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, हेयर लॉस में भी बहुत बेनिफिट मिलता है, आपके आइज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है।
जितना बोला जाए, जितना तारीफ़ किया जाए उतना ही कम है। बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। रोज़ दो तुलसी का पत्ता अपने डाइट पे ज़रूर इंक्लूड कीजिए, बहुत हेल्पफुल है। Tip number six, seasonable fruit. Season, कोई भी सीज़न हो उस सीज़न के हिसाब से अपने डाइट पे आप कोई भी एक फ्रूट इंक्लूड करो। पूरा दिन में आप कोशिश करो कि कोई भी एक फ्रूट्स खाओ, कुछ भी जो सीज़न में अवेलेबल हो। अभी विंटर है तो अभी तो ऑरेंज मार्केट में बहुत ज़्यादा मिल रहा है और फ्रेश भी मिलता है और थोड़ा सा रीज़नेबल रेट में भी मिल जाता है। एक का दस में लेता है एक ऑरेंज का, तो बजट फ्रेंडली भी है। तो विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ऑरेंज अभी मार्केट में मिल रहा है, जो कि हमारे स्किन का ब्राइटनेस के लिए, स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो कोशिश करें पूरा दिन में एक ऑरेंज खा लो या फिर आप गुआवा भी खा सकते हो। कोई भी सीजनेबल फ्रूट अपने डाइट पे अब ज़रूर इंक्लूड करें। Tip number seven, sweet potato excellent source of vitamin A, जिससे आपका एंटी एजिंग का वर्क करता है बहुत ही अच्छे से। आपका स्किन बहुत अच्छे से ग्लो करता है। अगर सनबर्न है तो बहुत अच्छे से उसको अंदर से हील करता है। Dryness है, रिंकल्स हो जा रहा है, स्किन में एकदम से डल लग रहा है, स्वीट पोटैटो को अपने डाइट पे इंक्लूड करो। आपको अगर पेट क्लीन नहीं होता है, जैसे कि पॉटी नहीं हो रहा है, स्वीट पोटैटो को इंक्लूड करो, रेगुलर के साथ खाओ, एक पोटैटो खाओ, आपका स्किन बहुत अच्छे से क्लियर दिखेगा जब आपका पेट क्लियर रहेगा। तो ये भी बहुत हद तक आपको हेल्प करता है। सो स्वीट पोटैटो में विटामिन सी है, Collagen है, जो आपके स्किन को बहुत ज़्यादा यंगर दिखाता है। तो स्वीट पोटैटो बहुत अच्छे से हेयर में, स्किन में, ओवरऑल बॉडी के लिए, Collagen के लिए हेल्प करता है। सो अपने डाइट पे इंक्लूड करो, अपने Glowing skin को एंजॉय करो। Tip number eight, salad. Salad खाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम सबको पता है, पर कौन सा सैलेड खाने से हमारे ओवरऑल बॉडी को फ़ायदा के साथ साथ स्किन और हेयर को भी फ़ायदा दे, वो है स्प्राउट। कोई भी स्प्राउट हो, मूंग दाल का या फिर चना का, आप रोज़ कोशिश करें अपने रूटीन पे, अपने डाइट पे स्प्राउट को इंक्लूड करने के लिए, या फिर हफ्ते में भी आप डिवाइड करके ऑल्टरनेट डेज पे भी आप खा सकते हो। स्प्राउट एक सोर्स ऑफ इतना हाई प्रोटीन रहता है कि हमारे हेयर में प्रोटीन प्रोवाइड करता है, स्किन में करते है, ओवरऑल बॉडी में करता है, तो पूरा बॉडी, हेयर, स्किन सब कुछ हेल्दी रहता है। पीसीओडी है तो आपके वेट का मैनेज के लिए भी बहुत अच्छे से हेल्प करता है। स्प्राउट खाने से आपको बहुत ज़्यादा लाइट वेट भी बहुत ज़्यादा महसूस होता है। सो ये सारे छोटे छोटे चीज़ अगर आप अपने डेली बेसिस में, अपने रूटीन में इंक्लूड करते हो, डाइट को मेंटेन रखते हो, तो आपके स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी एंड Glowing लगता है। सो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। आई होप आप लोगों को हेल्प मिला होगा। इतना तो समझ गए होंगे कि कौन सा डाइट आप फॉलो करोगे तो आपकी स्किन अच्छा लगेगा। सो, मैं आप लोगों से मिलूंगी मेरा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, हेल्दी lifestyle को मेंटेन कीजिए, Healthy diet को मेंटेन कीजिए एंड हेल्दी रहिए। और मेरा वीडियो थोड़ा सा लेट से अभी आ रहा है क्योंकि मेरा पेट्स, मेरा कैट थोड़ा सा बीमार है, हॉस्पिटल में एडमिट है, तो ये वीडियो मैं बहुत मुश्किल से एडिटिंग करके वॉइस ओवर करके मैं डाल रही हूँ। सो आप लोग समझ सकते हो और मेरा साथ देना और प्लीज़ मेरा पेट के लिए दुआ करना कि जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए ताकि मैं रेगुलर बेसिस में आप लोगों को वीडियो दे सकूँ। तो तब तक के लिए दुआ में याद रखिए। Bye, take care.